दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज इस वीडियो में हम देखने वाले हैं Polity GK के top hundred most important question answers. देखिए, बहुत सारे एग्जाम आ रहे हैं, आप चाहे किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, पॉलिटी के ये वाले क्वेश्चन हर बार पूछे जाते हैं। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। सौ में से आप लोग कितने क्वेश्चंस के आंसर सही कर पाए, अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आए तो लाइक करना और अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करिएगा। और देखिए, 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी मास्टर PDF है, इस PDF में आपको सब सारे सब्जेक्ट मिल जाएंगे। हिस्ट्री मिल जाएगी, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK। और इस PDF को डायरेक्टली परचेज करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर आप हमें इस व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर देना, मैं आपको सिक्स थाउजेंड क्वेश्चन आंसर का लिंक भेजूंगा, आप उस पर क्लिक करके पेमेंट करके इस PDF को ले सकते हैं। सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। इसको परचेज करने के बाद में कोई PDF या कोई दूसरी बुक से पढ़ने की जरूरत नहीं है। नाइन्टी परसेंट तक का पूरा सिलेबस कवर हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, भारतीय संविधान के निर्माण में कुल कितना समय लगा था? बेसिक से लेके चलूंगा, स्टेप बाय स्टेप, पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा। आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। दोस्तों, पहले क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन लगे थे दोस्तों भारतीय संविधान को बनने में, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन आता है, किस भाग को संविधान की आत्मा कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, भारतीय संविधान के किस भाग को आत्मा कहा जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा प्रस्तावना यानी कि प्रेम्बल, तो बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टू का। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा कहता है कि भारतीय संविधान को अंगीकृत किया गया था, तो कब किया गया था दोस्तों? जल्दी से आंसर बता दीजिए, मुझे लगता है कि सभी स्टूडेंट इसका आंसर बता सकते हैं। बिल्कुल सही है दोस्तों, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है क्वेश्चन नंबर फोर, वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद, भाग और अनुसूचियां हैं? यानी कि जब वर्तमान की बात की जा जाए दोस्तों तो आपको क्या आंसर लगाना होगा इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा। वैसे देखिए अनुच्छेद तो आपसे बहुत कम पूछे जाएंगे क्योंकि अनुच्छेद ना बढ़ते घटते मतलब बढ़ते रहते हैं, तो अभी तो आपके फोर फिफ्टी से ऊपर ही है, बट भाग की अगर बात की जाए दोस्तों पच्चीस है। और दोस्तों पांचवा आता है कि भारत का मूल संविधान कहाँ संरक्षित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा संसद भवन में, यानी कि सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है भा, भारत संपूर्ण संप्रभुत संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना था दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर है, राइट आंसर ही छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी?
तो संविधान सभा की प्रथम बैठक दोस्तों कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946 में। और देखिए एक चीज़ मेरे दिमाग में अभी आई है, बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर ये वीडियो किस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, क्या यूपी ट्रिपल एस सी के लिए है या फिर दोस्तों, अ, बिहार, अ, एसआई के लिए है। मैं आपको बोल रहा हूँ ना, जो चीज़ें मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ वो सभी एग्जाम को कवर करती हैं। अगर मैं 100 क्वेश्चन दोस्तों लेके आया ना, अ, दोस्तों संविधान के, तो इसका मतलब किसी पर्टिकुलर एग्जाम का इस पे नाम का या टैग नहीं लगा हुआ है। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, इसी प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से प्रैक्टिस होगी अगर आप ध्यानपूर्वक इस वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे। आठवां क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान सभा की स्थापना की गई थी, तो कब की गई थी दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। राइट आंसर 6 दिसंबर 1946 में, राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 8 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में पहली बार संविधान दिवस किस वर्ष मनाया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो सकता है क्वेश्चन। इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या रहेगा दोस्तों? 2015 में, यानी कि नौवें क्वेश्चन का राइट आंसर बी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान लागू करते समय इनमें से कितने अनुच्छेद, भाग और अनुसूचियां थे? अब देखिए दोस्तों, लागू करते समय क्या पूछा गया है, तो वो कितने हो जाएंगे? तीन सौ पचानवे अनुच्छेद थे, 22 भाग थे और दोस्तों 8 अनुसूचियां थी। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में आता है, याद रखिएगा। मूल संविधान कितने शब्दों से बना है दोस्तों? ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर बताइएगा। तो हमारा मूल संविधान जो है वो दोस्तों अस्सी हजार शब्दों से बना है, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 11 का। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, प्रारूप समिति ने भारतीय संविधान को किस भाषा में लिखा था? तो प्रारूप समिति ने दोस्तों भारतीय संविधान को लिखा था केवल अंग्रेजी भाषा में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 12 का, याद रखेगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, केंद्रीय विधानमंडल का प्रथम अध्यक्ष कौन था? तो केंद्रीय विधानमंडल का दोस्तों प्रथम अध्यक्ष कौन था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा विठ्ठल भाई पटेल, यानी कि सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 13 का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से लिया गया है? यानी, यानी कि दोस्तों सिंगल सिटीजनशिप जो है हमारे देश में वो हमने कहाँ से ली है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड। बहुत सारे स्टूडेंट दोस्तों यूएसए लगाते हैं, यूएसए आंसर नहीं होगा, ये आपको याद रखना है क्वेश्चन नंबर 14 में। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है 15, भारत की संविधान सभा को किस योजना के द्वारा गठित किया गया था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर रहेगा कैबिनेट मिशन के तहत, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 15 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, संविधान में धर्मनिरपेक्ष समाजवाद शब्द किस वर्ष में जोड़े गए थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1976 में, यानी कि 16 का दोस्तों राइट आंसर सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। और दोस्तों आप हमारी Playlist से ना कंप्लीट तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि मैंने जीके की Playlist में पूरा जीके कवर कर रखा है, Science की Playlist में पूरा Science कवर कर रखा है और Topic Wise Current Affairs की Playlist में पूरा Topic Wise Current Affairs को कवर कर रखा है। अगर आप कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं Playlist चेक कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। क्वेश्चन नंबर 17 है, भारत का मूल संविधान कहाँ से प्रकाशित हुआ था दोस्तों? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो 17 क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा देहरादून से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 17 का। अट्ठारहवां क्वेश्चन है, संविधान की लिखित संकल्पना का उद्गम सबसे पहले कहाँ से हुआ था? यानी कि जो लिखित संविधान है ना दोस्तों, वो कहाँ से स्टार्टिंग हुई थी, ये आपको बताना है। तो सबसे पुराना जो लिखित संविधान है दोस्तों वो अमेरिका का है, यानी कि अमेरिका से हुई थी, तो राइट आंसर सी हो जाएगा। और दोस्तों सबसे बड़े लिखित संविधान की बात की जाए तो किस देश का है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइएगा सबसे बड़ा लिखित संविधान। और दोस्तों अलिखित संविधान दोस्तों सबसे पहले किस देश का, ये दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि बहुत ही ईजी है, जल्दी से आंसर आप लोग बता सकते हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के संविधान में प्रेस की स्वतंत्रता किस अनुच्छेद के तहत सुनिश्चित की गई है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 19 का फर्स्ट के में, यानी कि राइट आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 19 का ये आपको याद रखना है। बीसवां क्वेश्चन है, भारत के पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे। तो भारत के दोस्तों पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त थे कौन? सुकुमार सेन, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 से घटाकर 18 वर्ष की गई? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम 1989, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा दोस्तों। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, मार्क कर लेना इसको, एग्जाम में पूछा जाता है अलग अलग एग्जाम में। बाईसवां क्वेश्चन है, राज्यसभा की बैठकों का सभापति कौन करता है दोस्तों? यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है, आप लोग यहाँ पर राइट आंसर लगाएंगे उपराष्ट्रपति। वेरी गुड दोस्तों, यही आंसर होने वाला है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एक एकाकी स्रोत क्या है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। बिल्कुल सही आंसर क्या है? तो राइट आंसर इज डी, आपको याद रखना है। चौबीसवां क्वेश्चन है, भारत के पहले राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर बताइएगा क्या रहने वाला है, किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था दोस्तों संविधान सभा द्वारा, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से इसको याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों पच्चीसवां आता है, संविधान सभा में कुल कितनी महिलाएं थी? तो जल्दी से आंसर बताइए, संविधान सभा में दोस्तों कुल कितनी महिलाएं थी? दोस्तों पंद्रह महिलाएं थी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ये भी अच्छा क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान की रचना के समय संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा बी एन राव, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किस अनुच्छेद का उपयोग करके भारत के राष्ट्रपति वित्तीय आपातकाल की घोषणा कर सकते हैं? देखिए वित्तीय आपातकाल की घोषणा दोस्तों किस अनुच्छेद में आते हैं, सीधा सीधा आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो अनुच्छेद 360 में आती है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान का पहला संशोधन किस वर्ष में हुआ था? तो भारतीय संविधान का पहला संशोधन दोस्तों किस वर्ष में हुआ था? इस क्वेश्चन का राइट आंसर उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन दोस्तों कहाँ हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा उन्नीस सौ छप्पन, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया था। तो देखिए बलवंत राय मेहता समिति का गठन दोस्तों किया गया था पंचायती राज व्यवस्था से, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी वन का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, पिट्स इंडिया एक्ट कब अस्तित्व में आया?
पिट्स इंडिया एक्ट दोस्तों अस्तित्व में आया था सत्रह सौ चौरासी में, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्श को हम कहाँ देख सकते हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आंसर बताइएगा। दोस्तों 33 का राइट आंसर हो जाएगा प्रस्तावना, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मेरा मकसद रहता है कम समय में आपको क्वालिटी कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा प्रोवाइड करा दूं ताकि आपका टाइम भी सेव हो और अच्छे से आप चीज़ें को पढ़ सकें। तो प्लीज़ इसी बात पे अगर आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा और आपको वीडियो अच्छा लगा है, एक्चुअल में अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ यार लाइक करने में कोई कंजूसी मत करना, हर एक स्टूडेंट लाइक कर देना इस वीडियो को और शेयर भी कर देना अपने दोस्तों के साथ में जो तैयारी करते हैं। चौंतीसवां क्वेश्चन है कि राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांत किस देश से लिए गए हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आयरलैंड, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। 500 से अधिक राजवाड़ों यानी कि देसी रियासतों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी था? तो दोस्तों पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, यानी कि राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है, यह कौन से अनुच्छेद है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 14 से 18। दोस्तों राइट टू इक्वलिटी के बारे में बताया गया है, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष यानी कि सेकुलर शब्द निम्नलिखित में जोड़ा गया है। दोस्तों सैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका बयालीसवां संविधान संशोधन। और बयालीसवां संविधान संशोधन दोस्तों कब हुआ था नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और पूरा लिखिएगा दोस्तों बयालीसवां संविधान संशोधन किस वर्ष में हुआ था ये आपको बताना है। अगला क्वेश्चन आता है, भारत की संप्रभुता किसमें निहित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भारत की जनता में, यानी कि ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का। अगला क्वेश्चन आता है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में विभिन्न राज्यों से संबंधित विषय उल्लेख है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों विषय उल्लेख होगा ये, ठीक है, संबंधित विशिष्ट, आ, ये थोड़ा सा ना मिसप्रिंट है दोस्तों यहाँ पे, तो यहाँ पर होगा संबंधित विशिष्ट प्रावधान का उल्लेख है। तो राइट आंसर दोस्तों तीन सौ इकहत्तर हो जाएगा, यानी कि थर्टी नाइन का राइट आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, भारत में आज़ादी के बाद पहला आम चुनाव कब संपन्न कराए गए थे? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बावन में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी का। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का संबंध किससे है? देखिए अनुच्छेद तीन सौ छप्पन का जो संबंध है दोस्तों वो है राष्ट्रपति शासन से, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। एक बार मैं सारे बता देता हूं फटाफट। वित्तीय आपात का दोस्तों तीन सौ साठ से है, राष्ट्रीय आपात का दोस्तों तीन सौ बावन से है, तीन सौ बावन से है और तीन सौ साठ से है, ठीक है। और संविधान संशोधन दोस्तों तीन सौ अड़सठ से है। चलो इसको भी आप लोग याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, महाअभियोग की प्रक्रिया का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर रहेगा अनुच्छेद इकसठ में, यानी कि बयालीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? देखिए मंत्रिमंडल शब्द का उल्लेख दोस्तों किस अनुच्छेद में है? तीन सौ बावन में है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? तो चवालीसवें क्वेश्चन का दोस्तों सही उत्तर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, यानी कि डी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर का।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, संविधान के किस अनुच्छेद में हिंदी भाषा के विकास के लिए निर्देश दिए गए हैं? देखिए अगर दोस्तों पूछा जाए कि हिंदी भाषा को राजभाषा किस अनुच्छेद में गया, आ, बोला गया है तो थ्री फोर्टी थ्री हो जाएगा, बट इसका राइट आंसर दोस्तों थ्री फिफ्टी वन रहेगा, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आ, आ जाएगा आपका, विधानसभा में किस देसी रियासत के प्रतिनिधित्व ने भाग नहीं लिया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा हैदराबाद ने, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 46 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन कहाँ से हुआ था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल ये हुआ था दोस्तों पश्चिम बंगाल से, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 47 का। भाषा के आधार पर गठित भारत का पहला राज्य का नाम है। दोस्तों भाषा के आधार पर गठित भारत का पहला राज्य का नाम है दोस्तों आंध्र प्रदेश, यानी कि सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 48 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया था? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 1909 में, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 49 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, 11 दिसंबर 1946 को किससे संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष चुना गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 50 का। ठीक है दोस्तों एक बार फिर से बता दूं, साइंस की और जीके की मास्टर PDF हमारी अवेलेबल है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, आप दोनों PDF को दोस्तों पहले एक PDF को download कर लीजिए, आपको पता लगे कि अच्छा कंटेंट है तो दूसरी को download कर लेना, कोई भी एक कर लीजिए जो आपको लगे कि हाँ मेरे लिए ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकती है। इसमें दोस्तों निचोड़ है पूरा 2500 क्वेश्चन का, जिसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी का है। इसमें निचोड़ दोस्तों हमारा बायोलॉजी, फिजिक्स, केमिस्ट्री का है। वैसे करंट अफेयर की PDF भी है, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर only top study dot com पर जाकर के आप कोई भी एग्जाम की कंप्लीट मटेरियल खरीद सकते हैं। इक्यावनवा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस वर्ष सिक्किम को राज्य का दर्जा दिया गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही उत्तर आप लोगों ने किया होगा, यहाँ पर यह दिया गया था दोस्तों 1975 में, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, निम्नलिखित संशोधन में से किसे भारत का लघु संविधान भी कहा जाता है, मिनी Constitution भी कहा जाता है? दोस्तों ये बयालीसवें संविधान संशोधन को कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद के सॉरी संसद को संविधान का संशोधन करने की शक्ति देता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 53 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस अधिनियम के अंतर्गत बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 1833 का चार्टर अधिनियम, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 54 का। अगला क्वेश्चन है, भारत के प्रथम वायसराय कौन थे? तो भारत के प्रथम वायसराय दोस्तों कौन थे? लॉर्ड कनिंग, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 55 का।
अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत का उपराष्ट्रपति किसका पदेन सभापति होता है? बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, मेरे हिसाब से सभी स्टूडेंट बता देंगे, राज्यसभा का होता है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत है एक, तो भारत एक दोस्तों क्या है? बिल्कुल सही आप लोगों ने किया है दोस्तों, धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 57 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हमारा राष्ट्रगान पहली बार कब और कहाँ गाया गया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 27 दिसंबर 1911 को कोलकाता में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 58 का। आ, हाँ 58 का होगा, ठीक है। 59 दोस्तों, भारतीय संविधान को बनाने हेतु कुल कितने अधिवेशन हुए थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसीलिए बोलता हूँ पूरी वीडियो को देखिए, क्या पता कौन सा क्वेश्चन दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाए आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। 12 दोस्तों अधिवेशन हुए थे, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा ने राष्ट्रगान कब अपनाया था? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 24 जनवरी 1950 में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय संविधान में संविधान संशोधन करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। दोस्तों इस क्वेश्चन कहाँ से लिया है, शायद ये होगा, तो राइट आंसर दोस्तों दक्षिण अफ्रीका, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है आपका कि भारत संविधान किसके द्वारा बनाया गया था? तो भारत का जो संविधान है दोस्तों वो किसके द्वारा बनाया गया था? संविधान निर्माता निर्मित दोस्तों सभा के द्वारा, यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा, संविधान निर्मात्री सभा द्वारा, ठीक है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, नए राज्य के गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? तो राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? बिल्कुल संसद को है, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के उद्देशिका या प्रस्तावना का संशोधन कितनी बार किया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा केवल एक बार हुआ है, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, किसी राज्य के नाम में परिवर्तन करने का अधिकार निम्नलिखित में से किसको प्राप्त है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही है, आ, संसद को, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 65 का। अगला क्वेश्चन आता है, राज्य लोक सेवा आयोग के सदस्यों की नियुक्ति कौन करता है? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा राज्यपाल, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पांच पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा 73, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 67 का। अगला क्वेश्चन है, शोषण के विरुद्ध अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा अनुच्छेद 23 और 24, यानी कि ऑप्शन दोस्तों बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 68 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान में संशोधन का प्रस्ताव किस देश के संविधान से लिया गया है? अगर आप लोगों ने यहाँ तक ये वीडियो देखी है तो एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आप लोगों से। दोस्तों बड़े बड़े चैनल है यूट्यूब पे, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, मैं आपको बताता हूं कि 100 क्वेश्चन कराने में कितना समय लेंगे वो आप खुद बताइए कमेंट बॉक्स में। अगर कोई भी चैनल 100 क्वेश्चन कवर करा रहा है, आपको मैक्सिमम कितनी मिनट में करा सकता है? 69 का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों दक्षिण अफ्रीका रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारत में एक एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है।
तो भारत में एकल नागरिकता की जो अवधारणा है दोस्तों वो कहाँ से अपनाई गई है? राइट आंसर इज इंग्लैंड, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है 1936 में किस व्यक्ति ने वयस्क मताधिकार के आधार पर संविधान सभा के गठन की मांग की? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 71 का। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश राज्य का गठन कब हुआ था? तो मध्य प्रदेश राज्य का गठन दोस्तों हुआ था 1 नवंबर 1956 में, 1956 में, तो राइट आंसर सी रहेगा क्वेश्चन नंबर 72 का। अगला क्वेश्चन आता है किस अनुच्छेद के द्वारा 6 से 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए शिक्षा का अधिकार यानी कि राइट टू एजुकेशन मूल अधिकार माना गया है? तो क्वेश्चन नंबर 73 का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 21 के ए में, यानी कि ऑप्शन सी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 73 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है निम्न में से किस देश में, सॉरी देश से भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप में प्राप्त किया है? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा यूएसए, यानी कि यूनाइटेड सॉरी यूएसए आपको हो जाएगा यानी कि अमेरिका। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार एग्जाम में आता है। 284 इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 75 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है कि निम्नलिखित में से भारत में पहला नगर निगम कहाँ स्थापित हुआ था? तो राइट आंसर दोस्तों 76 का क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति सॉरी मद्रास में, यानी कि राइट आंसर बी रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है कि भारतीय संविधान का अनुच्छेद 60 संदर्भित करता है। तो राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? राष्ट्रपति की शपथ, यानी कि ऑप्शन बी राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 77 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है शिक्षा को किस संविधान संशोधन के द्वारा राज्य सूची में समवर्ती सूची में लाया गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर बयालीसवां संविधान संशोधन ही रहेगा, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। 79 है भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? राष्ट्रपति द्वारा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 79 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो भारत के प्रथम गवर्नर जनरल दोस्तों कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिक, या तो यानी कि राइट आंसर आपका ऑप्शन ए रहेगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों हमारा आता है कि हिमाचल प्रदेश को राज्य का दर्जा प्राप्त प्रदान किया गया था किस वर्ष में? तो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा 1971, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 81 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है स्वतंत्रता भारत की लोकसभा का पहला अध्यक्ष कौन था? तो स्वतंत्र भारत की दोस्तों लोकसभा का जो पहला अध्यक्ष था वो कौन थे? जीवी मावलंकर, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 82 का। अगला क्वेश्चन है आजाद भारत के संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा राजेंद्र प्रसाद, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 83 का। अगला क्वेश्चन है भारत की अंतरिम संसद में कितने सदस्य थे? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा 296, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 84 का। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कहाँ लोकतंत्र नहीं है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा चीन में, तो लोकतंत्र नहीं है, तो राइट आंसर डी रहेगा। ये क्वेश्चन भी कई बार अलग अलग एग्जाम में पूछा जाता है और इसमें कोई भी अलग सी कंट्री दोस्तों दे सकते हैं। 86 है भारत के राष्ट्रीय ध्वज में चक्र क्या निरूपित करता है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सत्य को दोस्तों निरूपित करता है, यानी कि बी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 86 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है पंचवर्षीय योजना की अवधारणा किस देश के संविधान से
प्रेरित है? यानी कि पाँच वर्ष से दोस्तों जो हमारे देश में सरकार चलती है ये कहाँ से निरूप, अ, मतलब प्रेरित है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सोवियत संघ से, यानी कि आपका रशिया, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, संविधान की प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार स्टूडेंट गलत कर देते हैं, सात हो जाएंगे दोस्तों इसमें सदस्य, तो ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रपति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो राइट आंसर दोस्तों अनुच्छेद बावन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 89 का। अगला क्वेश्चन है, अनुच्छेद 370 किसे विशेष दर्जा प्रदान किया गया था? तो ऑप्शन दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? जम्मू कश्मीर, यानी कि ए राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 90 का। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रणाली किस देश से ली गई है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? आयरलैंड से, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 91 का। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा के गठन की मांग सर्वप्रथम अठारह में किसके द्वारा प्रस्तुत की गई थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा बिल्कुल आयरलैंड, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 93 का। अगला क्वेश्चन है, संविधान सभा में देसी रियासतों के किस आ, के लिए कितने प्रतिनिधि थे? यानी कि इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ये थे सत्तर, ये आपको याद रखना है, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? दोस्तों इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा बारहवीं अनुसूची, यानी कि डी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 95 का, ये आपको याद रखना है। अच्छा 95 थे दोस्तों, पांच क्वेश्चन कम रह गए, इसके लिए माफ़ी चाहेंगे। तो अभी मैं आपको पांच क्वेश्चन का दोस्तों टेस्ट देता हूँ, इसी वीडियो से रहेगा, तीन क्वेश्चन का होगा शायद। तो आपको इन तीनों क्वेश्चन जितने भी होंगे आपको आंसर बताना है कमेंट बॉक्स में। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? आप वीडियो को पॉज करिए, आराम से कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। दूसरा टेस्ट का क्वेश्चन है आपका, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा कहाँ से ली गई है? तो दूसरे टेस्ट के क्वेश्चन का दोस्तों आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, वीडियो को पॉज कर लेना। तीसरा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एक एकाकी स्रोत क्या है? तो ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर, और वीडियो को पॉज करके आप आंसर बता सकते हैं। चौथा क्वेश्चन है, भारत है एक, तो इसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर पांचवा क्वेश्चन है, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, तो ये भी आप मुझे कमेंट बॉक्स में।
और देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, 6000 क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF को आप ज़रूर परचेज़ कर लीजिएगा। अगर आपका एग्ज़ाम अभी अगले एक दो महीने के अंदर है या फिर बाद में भी है तो ये PDF आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। इस PDF को डायरेक्टली आप हमें व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी ले सकते हैं या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ पर भी क्लिक करके आप इस PDF को ले सकते हैं। इस PDF में सारे सब्जेक्ट कवर किए गए हैं, स्टैटिक जीके की PDF फ्री दी जाएगी। और अगर आप इस PDF को कंप्लीट कवर कर लेते हैं दोस्तों, तो आप आराम से निश्चिंत होके कोई बुक मत पढ़ना, कोई PDF मत पढ़ना, चले जाना एग्जाम में 90% तक का पूरे क्वेश्चन इससे मिल जाएंगे। बहुत अच्छे तरीके से बनाए हैं, रिपीटेड क्वेश्चन हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना ताकि आगे आने वाली कोई भी वीडियो मिस ना हो। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखें अपना।